डेली बोलचाल में यूज होने वाले अंग्रेजी के शब्द जो काफी यूजफुल हैं, समझते हैं इन सभी का कैसे यूज किया जाता है, इसका क्या फॉर्मूला होता है, इसका क्या कॉन्सेप्ट होता है, इसका क्या मीनिंग होता है। तो सभी चीजें आज के इस वीडियो में कवर करेंगे। तो सबसे पहले समझते हैं use of having to. Having to बताता है कि कोई काम मजबूरी वश करना पड़ रहा है। इसके लिए आप फॉर्मूला लगाते हैं सबसे पहले सब्जेक्ट, इसके बाद is am are plus having to plus verb का first form plus object. Example होगा, उसे कार बेचना पड़ रहा है, उसे कार बेचना मजबूरी है। तो सेंटेंस होगा he is having to sell the car, he is having to sell the car, उसे कार बेचना पड़ रहा है। तुम्हें बाजार जाना पड़ रहा है, you are having to go to market, you are having to go to market, तुम्हें बाजार जाना पड़ रहा है। रवि को खाना पकाना पड़ रहा है, Ravi is having to cook food. ऐसे कई से सेंटेंसेस आप बना सकते हैं। प्रेजेंट के लिए इज एम आर, पास्ट के लिए वाज वर आप यूज कर सकते हैं। आगे आपका है Used to बी, जिसका मतलब होता है कि हुआ करता था, कोई चीजें आप पास्ट में हुआ करते थे, एग्जाम्पल से समझ पाएंगे। फॉर्मूला होगा subject plus used to be plus other word आपका होगा। एग्जाम्पल देखिए, जैसे कि वो एक डॉक्टर हुआ करता था, तो सेंटेंस आप बनाएंगे he used to be a doctor, he used to be a doctor, वो एक डॉक्टर हुआ करता था। वे लोग बेईमान हुआ करते थे, they used to be dishonest, they used to be dishonest, वे, वे लोग बेईमान हुआ करते थे। अमन नटखट हुआ करता था, Aman used to be naughty, Aman used to be naughty, Aman नटखट हुआ करता था। ये सब चीजें पास्ट में आप कोई चीजें हुआ करते थे उसे दिखाने के लिए आप Used to बी का यूज करते हैं। आगे आपके पास है विल हैव टू, जो बताता है कि कोई काम करना पड़ेगा या फिर कोई काम करना होगा। कब? फ्यूचर में। फ्यूचर में कोई काम करना पड़ेगा या फिर होगा, उसके लिए आप विल हैव टू का यूज करते हैं। फॉर्मूला होगा subject plus will have to plus verb का first form plus object. Example, Ravi को गली सजाना पड़ेगा, Ravi will have to decorate the street. इसी बार से हम लोगों को उसका इंतजार करना पड़ेगा, we will have to wait for him, we will have to wait for him, हम लोगों को उसका इंतजार करना पड़ेगा। तुम्हें खाना पकाना पड़ेगा, you will have to cook food. ऐसे आप कई से सेंटेंसेस आसानी से बना सकते हैं जहां पर आपका यूज होगा विल हैव टू।
Used to have, जिसका मतलब होता है पास हुआ करता था, कोई भी चीजें आपके पास हुआ करता था पास्ट टाइम में, उसके लिए आप लगाते हैं Used to have. फॉर्मूला होगा subject plus use to have plus other word हो जाएगा। एग्जाम्पल, मेरे पास एक कार हुआ करता था, तो सेंटेंस बनेगा I use to have a car. इसी बार से उसके पास बहुत सारे पैसे हुआ करता था, सेंटेंस होगा he use to have a lot of money. इस पार्ट से आप सेंटेंस बना सकते हैं। इस बार से आकाश के पास बड़े-बड़े बाल हुआ करता था, तो सेंटेंस होगा Akash use to have long hair. Use to have के साथ आप लगा सकते हैं अदर वर्ड, जो कि आपका स्पर्श होगा। ये मीनिंग आपका देगा कोई चीज आपके पास पहले हुआ करता था लेकिन प्रेजेंट टाइम में नहीं है। डेयर टू, डेयर टू आपको बताएगा हिम्मत है, कोई काम करने की हिम्मत है। इसका फॉर्मूला होगा सब्जेक्ट, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ आप लगाएँगे डेयर्स, प्लूरल के साथ आप लगाएँगे dare plus to V one plus object, या फिर आप बोल सकते हैं अदर वर्ड। ये डेयर और डेयर्स जो है ये आपका सेंटेंस में मेन वर्ब है। एग्जाम्पल, रवि को स्टेज पर अंग्रेजी बोलने की या फिर बोलने की हिम्मत है। Ravi dares to speak on the stage. हम लोगों को किसी से भी बात करने की हिम्मत है, तो सेंटेंस होगा we dare to talk to anyone. We we dare to talk to anyone, हम लोगों को किसी से भी बात करने की हिम्मत है। इसी बार से रवि, उसे रवि को पीटने की हिम्मत है, उसे रवि को पीटने की हिम्मत है या फिर साहस है, इसके लिए आप लगाते हैं he dares to beat Ravi, क्योंकि पिटाई जो खाएगा वो रवि खाएगा, पीटेगा कौन, उसे पीटेगा, इसलिए पर आपका सब्जेक्ट ही होगा। इसी बार से आपके पास सेंटेंसेस और भी बनेंगे, जैसे कि want to, want to means हो जाएगा आपका चाहिए, दैट मीन्स वांट मीन्स आपका चाहिए होगा। कब होगा, इसका फॉर्मूला होगा subject plus want to plus verb का फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। इसका दूसरा हो जाएगा कि सब्जेक्ट आपका लगेगा, वांट आपका लगेगा, इसके बाद आपका लग जाएगा ऑब्जेक्ट, दैट मीन्स आप अदर वर्ड भी कर सकते हैं। एग्जाम्पल, मुझे कुछ पैसे चाहिए, तो यहाँ पर आप वांट लगाएँगे, ऐसे I want some money, subject आपका आई हो गया, वांट आपका वर्ब हो गया और सम मनी आपका यहाँ पर अदर वर्ड हो गया। आप चाहें तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट भी कर सकते हैं, दैट मीन्स आप सीधा अदर वर्ड कर सकते हैं। रवि को किताब चाहिए, रवि वांट्स अ बुक। इसके बाद से हम लोगों, हम लोग अंग्रेजी बोलना चाहते हैं, अगर इसका मीनिंग चाहते हैं आए तो वांट के साथ टू लगाना होगा, फिर आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आएगा। जैसे कि we want to speak English, हम लोग अंग्रेजी बोलना चाहते हैं। तो इससे आप सेंटेंसेस बना सकते हैं कई सारे। रवि कपड़े खरीदना चाहता है, Ravi, Ravi wants to buy clothes.
Would have, would have का मतलब हो जाएगा पड़ता होगा, कोई काम करना पड़ता होगा पास्ट में। इसके लिए आप फॉर्मूला लगाते हैं subject plus would have to plus verb का first form plus other word. Example होगा, उससे 12 घंटे काम करना पड़ता होगा। कब करता, कब करना पड़ता होगा? ये काम करना पड़ता होगा पास्ट में ही। इसके लिए आप Would have to का यूज करेंगे। सेंटेंस बनेगा he would have to work for 12 hours. ऐसे आप बना सकते हैं। प्रिया को अकेले खाना पकाना पड़ता होगा, Priya would have to cook food alone. Sentences आप इसी प्रकार से कई सारे बना सकते हैं। यही तरीका है जैसे आप सेंटेंसेस बना सकते हैं, कोई काम करना पड़ता होगा पास्ट के लिए। इसी बार से आगे आपका would, would का मतलब हो जाएगा गागेगी, लेकिन जनरली हम लोग देखते हैं कि विल का मतलब गागेगी होता है, लेकिन would का भी मतलब होता है विल को जब आप चेंज करते हैं उसमें। इसका भी फॉर्मूला सिंपल होगा, सब्जेक्ट होगा would प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट होगा। सेंटेंस में देखिएगा, मैं जानता था तुम नहीं आओगे, यहाँ पर आपका गागेगी आ रहा है, इसके लिए आपको लगाना होगा would. सेंटेंस आपको बनेगा I knew that he would not come, मैं जानता था तुम नहीं आओगे। या फिर आप सीधा समझ सकते हैं, यहाँ पर आप यू भी लिख सकते हैं, लेकिन जब आप डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं तो उसे सही तरीके से चेंज करना पड़ता है। ही वाला भी आपका सही है। उसने रवि से कहा कि मैं अंग्रेजी सीखूँगा, तो सेंटेंस आपको बनेगा he said to Ravi, या फिर सीधा बोल सकते हैं he told Ravi that he would learn English, ऐसे आप बोल सकते हैं। जनरली आप समझेगा कि I knew that you would not come, ये सेंटेंस भी आपका सही है, जहां पर आप would का यूज कर सकते हैं। तो सेंटेंस आप इसी प्रकार से बनाइए, अंग्रेजी में प्रैक्टिस कीजिए, then you can speak English very confidently guys. Need, need means होता है जरूरत है, जैसे इसका हो जाएगा सब्जेक्ट प्लस नीड या needs plus other word. Example, मुझे एक कार की जरूरत है, I need a car. Ravi को कुछ पैसे कमाने की जरूरत है, तो सेंटेंस यहाँ पर बनेगा Ravi needs to earn some money. जब कोई काम करने की बात आ जाए तो नीड में आपको टू लगाना पड़ेगा, प्लस आपको वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिखना पड़ेगा। इसी बार से ही अबाउट टू, अबाउट टू मतलब बताता है कि कोई काम करने वाला है, करने ही वाला है, काम होने की नजदीकी को दिखाने के लिए आप अबाउट टू का यूज करते हैं। जैसे subject plus is am are plus about to plus verb का first form plus other word. Example, bus आने ही वाली है, तो सेंटेंस आप बनाते हैं the bus is about to arrive, the bus is about to arrive, bus आने ही वाली है, that means एक या दो मिनट में ही आने वाली है। तो सेंटेंस आपका इस बार से बनेगा वो घर आने ही वाला है, he is about to come to house, he is about to come to house, वो घर आने ही वाला है।
इंटरेस्टेड इन मतलब कि रुचि है, कोई काम करने में रुचि है। Subject plus is am are plus interested in plus verb का fourth form plus other word होगा। एग्जाम्पल, रवि को अंग्रेजी बोलने में रुचि है, Ravi is interested in speaking English. हम लोगों को पिज्जा खाने में रुचि है, we are interested in having pizza. ऐसे आप सेंटेंसेस बना सकते हैं इंटरेस्टेड इन से। ध्यान रहे कि इंटरेस्टेड इन के बाद वर्ब का फोर्थ फॉर्म आना चाहिए। इसके बाद से यूज टू, जिसका मतलब होता है कि कोई काम किया करता था पास्ट में एक हैबिट की तरह। Subject plus use to plus verb का first form plus other word हो जाएगा। एग्जाम्पल, वो शराब पिया करता था, he use to drink wine. Ravi rose school जाया करता था, Ravi use to go to school daily. ऐसे आप सेंटेंसेस बना सकते हैं कई सारे जहां पर आप यूज टू का यूज करेंगे। एडिक्टेड टू, एडिक्टेड टू का मतलब होता है कोई चीज करने का आदी है या फिर कोई चीज करने का लत है, that means आदत है। ऐसा आप समझते कोई काम करने का आदत है। इसका हो जाएगा subject plus is am are plus addicted to plus verb का fourth form plus object. Example, वो धूम्र, धूम्रपान करने का आदी है, वो धूम्रपान करने का आदी है, he is addicted to smoking. यहाँ पर देखिए एडिक्टेड टू के बाद वर्ब का फोर्थ फॉर्म आएगा, जैसे आपका स्मोकिंग। इसके बाद से वो शराब पीने का आदी है, he is addicted to drinking wine. ऐसा आप सेंटेंसेस बना सकते हैं एडिक्टेड टू से। Fond of, Fond of का मतलब होता है कोई काम करने का शौकीन है। इसका होगा subject plus is am are plus fond of plus verb का fourth form plus other word. Example, वो कार चलाने का शौकीन है, he is fond of driving a car. इस बार से हम लोग क्रिकेट खेलने का शौकीन है, we are fond of playing cricket. ऐसा आप सेंटेंसेस बना सकते हैं। Fond of के बाद जो भी आपका वर्ब आएगा वो फोर्थ फॉर्म में आएगा, that means verb के लास्ट में आपको आईएनजी लगाना पड़ेगा, जैसे कि ड्राइविंग और प्लेइंग होए। इसी बार से so guys, thanks for watching, that's all for.